इस पार्ट में आपको बताने वाला हूं कि हरपन सिविलाइजेशन जिसे हम इंडिस वाली सिविलाइजेशन भी या हरपन कल्चर भी कह सकते हैं में सोशल डिफरेंस कैसे ट्रैक किये गए थे अनलाइक अदर सिविलाइजेशन जो की इंडियन कल्चर को प्रिवेल करते हैं यहां पर एक मेजर डिफरेंस देखा गया है कि यहां पर इन लोग का एक डिफरेंस सोसाइटी से अलग ये था कि यह लोग अपने डिफरेंस को बरी करते थे हमें ऐसी ग्रेव मिली है जहां पर एविडेंस हैं कि इन्होंने अपने डिफरेंस को बरी करा है साथ ही साथ ये लोग कुछ you know ornaments वगेरा उसके साथ में बरी करते थे अच्छा लेकिन not in all sides हमें ये चीज़ें मिल रही है हमें कुछ limited sides पे ही कुछ limited जगों पे ही ऐसी चीज़ें मिली है तो ये बताता है कि इन डिफरेंस ये था उस समय की culture अगर हम Egyptian, Mesopotamian इन लोगों की culture को depend करें या इनको compare करें तो यहां दिखता है कि ये लोग life after death के किसी भी you know role में believe शायद नहीं करते थे for them once dead that means dead इस reason से unlike the Egyptians इनकी burial pits में हमको खूब valuable चीज़ें नहीं मिली है जैसे कि हम देखते हैं हम जानते हैं मतलब Egypt की सब्यता में हमने देखा है they used to go ahead and bury all sort of things daily use की चीज़ें they believed in afterlife यहां ऐसी चीज़ें नहीं मिलती हैं हमको so this gives us a trajectory difference between the Harapan civilization and other civilizations of that period इन लोगों में हम जैसे देख रहे हैं कुछ एक sights मिली है जहां पे हमें ये भी पता चलता है कि they were not into too much luxuries इनकी अगर हम luxuries देखें तो इन्होंने चीज़ों को दो parts पर divide करके रखा था एक basic utility की चीज़े और एक luxury की चीज़े अब utility की चीज़े क्या होती है utility की चीज़े जो दोस्तों होती है tools, pots ये सब चीज़ों हमें भरपूर मात्रा में मिल रही है लेकिन हाँ अगर हम बात करें तो हरपा, मोहन जोदरो ये जो basic sites हमने excavate करी है और यहां से हमें जो चीज़े मिली है वो दिखाती है कि yes there were some luxuries also involved छोटी bottles जो बनती है basically देखे तो एक metallic bottles या काच की bottles जो बनती है तो उस्तों बनाना बड़ा मुश्किल होता है अगर हम utility की बात करें तो खाने का समान जो बनता है, जो utensils बनते हैं they are easily prepared so that shows कि utility में तो ठीक है they were expert but luxuries के हम बात करें तो luxuries की जो चीज़े ती जैसे gold ornaments, rare you know rare bottles and rare utensils जो होते हैं वो हमें सिर्फ कुछ limited sites पर मिलती है, छोटे settlements जो थे small settlements जो की हम कजबे कह सकते हैं वहां पर यह luxury की चीज़े almost missing थी वहां पर हमें यह luxury की चीज़े बिलकुल नहीं मिल रही है, वहां दिखती नहीं है luxury की कोई सी भी चीज़ अब हम बात करते हैं कि यह luxury की चीज़े होती क्या थी तो हम देख रहे हैं, gold और यह चीज़े तो बहुत rare थी luxury की चीज़े होती है, ornaments almost men and women दोनों की grave में हमें कुछ ornaments मिले हैं, luxurious big sites पर लेकिन यहां छोटे settlements जो हैं, वहां पर हमको ऐसी कुछ भी luxuries नहीं मिल रही हैं तो बताते हैं, यह दिखता है हमें कि एक सादा जीवन लोग जीते थे it was same hierarchy maintained as a villages में and towns में या बड़े शहरों में जिस तरीके से होता है यहां पर भी वो difference था, यह civilization जो था, इसमें differences को maintain करके रखा गया था manage करके रखा गया था and इस कारण से एक proper bondage civilization को चलाने का चला था दोस्तों तो यहां हमें समझ में आ गया है, basically इनके social differences क्या होते थे, किस तरीके से यह लोग एक अलग costing पे, अलग way of life पे चलते थे, इनकी utilities की चीज़े अलग बटी थी, इनकी luxuries की चीज़े अलग बटी थी तो यह हमें artifacts जो मिलते हैं, उन से पता चलता है दोस्तों आशा करता हूँ आपको यह दो सब topics अब समझ में आये होंगे, कुछ और questions या doubts है तो please नीचे comment box से comment करिये I will be personally going ahead and replying them back as well So thank you very much, video को like करिये और channel को subscribe करना मत भूलिये Because we are completing the whole series for you within a next few weeks Thank you very much, take care